नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे UPCET 2021 Answer Key Released कर दी गई है, आप सभी लोगों ने देख ली होगी, मैच कर ली होगी। अब क्योंकि सभी लोगों ने पहले एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात की थी, क्योंकि आंसर की नहीं आई थी तब, अब Official Answer Key प्रोविजनल आ चुकी है, तो अब उस कट ऑफ के हिसाब से हम चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे। तो आइए, Official Answer Key आने के बाद B Pharma Cut Off कितना जाएगा गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट का और प्राइवेट इंस्टीट्यूट का, तो आइए इन सभी मुद्दों पर बात करते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें और बगल में बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो यहाँ पर देखिए बी फार्मा की हम बात यहाँ कर रहे हैं, तो आप सभी लोगों ने देखा कि एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ, उसके आंसर की आई और यहाँ जो टोटल जो पूर्णांक है वो 600 का था और ये क्वेश्चंस 150 क्वेश्चंस यहाँ पर आए हुए थे। तो चाहे वो मैथ्स बैकग्राउंड से हो, चाहे वो बायो के बैकग्राउंड से हो, सभी के लिए सेम था। तो यहाँ पर जब 600 में आपको कितने मार्क्स लाने होंगे इस पर हम यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम जनरल कट ऑफ देखते हैं। ये जितने भी हम बात यहाँ पर कर रहे हैं वो सभी हम गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के लिए बात कर रहे हैं, यानी जो बात करेंगे वो हम गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के लिए बात करेंगे। तो यहाँ पर बी फार्मा के लिए अगर जनरल कैटेगरी के लिए हम बात करते हैं, जो अनरिजर्व्ड कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए अगर हम बात करें तो उन्हें कम से कम जो नंबर यहाँ पर लाने होंगे 400 प्लस के आसपास नंबर लाने होंगे, क्योंकि बहुत ही मार्जिनली सीट्स होती हैं। तो यहाँ 400 अगर उनके मार्क्स हैं लगभग तो उन्हें किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरीके से ओबीसी की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ओबीसी कैंडिडेट जो होगा गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के लिए उसे लाना होगा 390 प्लस लाना होगा, यानी वो 390 प्लस उसे मार्क्स चाहिए होंगे, तभी उसका सिलेक्शन 100% श्योर रहेगा, उसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। इसी तरीके से एससी और एसटी की अगर हम बात कर लेते हैं तो एससी और एसटी में हम देखेंगे कि जो एससी का कैंडिडेट होगा वो कैंडिडेट को लाने पड़ेंगे यहाँ पर 340 मार्क्स प्लस में लाना पड़ेगा। उसी तरीके से एसटी की अगर हम बात करें तो एसटी कैंडिडेट्स जो है वो 280 के आसपास वो मार्क्स ले आता है अगर, तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये इसका मार्जिन रहेगा। इसी तरीके से एक इसमें कैटेगरी की और हम बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस की, जो आर्थिक रूप से पिछड़े सामान्य वर्ग के कैंडिडेट्स हैं। ई यहाँ पर हम बात करेंगे ई डब्ल्यू एस की बात कर लेते हैं। तो ये आप सभी लोग जानते हैं इसका कट ऑफ लगभग सिक्सटी के आसपास जाएगा, ये ओबीसी से लगभग कम रहेगा। तो ये जो है इस तरीके का क्राइटेरिया होगा। लेकिन यही चीज़ अगर गवर्नमेंट यानी प्राइवेट इंस्टीट्यूट पर लागू हो तो क्योंकि प्राइवेट इंस्टीट्यूट में काफ़ी ज़्यादा इंस्टीट्यूट आते हैं तो उनमें यही चीज़ कम हो जाती है प्राइवेट में। अगर हम प्राइवेट की बात कर लेते हैं तो प्राइवेट में जो बात आएगी वो काफ़ी कम होगी। जनरल कैटेगरी के लिए अगर हम बात करें सबसे पहले तो जनरल कैटेगरी में यहाँ पर हम पाएंगे कि जो हमारा कट ऑफ लगभग अप्रॉक्सीमेटली रहेगा वो कट ऑफ थ्री हंड्रेड जो है के आसपास ही जाएगा। तो इसको हम मान के चलते हैं टू एट्टी के आसपास जो है कट ऑफ इसका प्लस में रहेगा। यानी यहाँ तक अगर आपके मार्क्स आ गए हैं तो आपको बी फार्मा की सीट कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाएगी। इसी तरीके से अगर हम ओबीसी की बात कर लेते हैं यहीं पर, तो ओबीसी के अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप मान के चलिए टू सिक्सटी के आसपास यहाँ पर आपको मार्क्स अगर प्लस में लाए हैं तो आपको सीट यहाँ पर मिल जाएगी। इसी तरीके से एससी और एसटी की अगर हम बात कर लेते हैं तो एससी एसटी में आपको जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट की अगर हम बात करते हैं तो एससी में आपको जो कट ऑफ लाना पड़ेगा तो वो आपके लिए अप्रॉक्सीमेटली वन एट्टी मार्क्स भी अगर आपके आसपास जो है लाते हैं तो इसी तरीके से आप कम करके देख सकते हैं, किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी और कहीं ना कहीं आपको सीट्स ज़रूर मिल जाएगी। तो उम्मीद करते हैं आप इसी तरीके से चीज़ों को लाएंगे। ई डब्ल्यू एस की अगर हम बात यहीं पर कर लें तो ई डब्ल्यू एस में अगर आप देखेंगे तो ई डब्ल्यू एस जो है बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं होगा, टू ट्वेंटी के आसपास आपके पास मार्क्स हों तो प्राइवेट इंस्टीट्यूट आपको मिल जाएगा। तो ये तरीके का एक्सपेक्टेड कट ऑफ है जो Answer_key आ गई है उसके बाद की Answer_key आप देख लीजिए, उस पर भी वीडियो बना हुआ है, आप कैसे डाउनलोड करेंगे। और उम्मीद करते हैं आपको जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल गया है आप उसे लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट करेंगे। तो मिलते हैं अगले किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।